जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, जरूर बताइएगा। आज मैं आपसे बात करूंगी चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा जिसका खराब होता है उस व्यक्ति को क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं। किसी भी चीज को बार-बार रीचेक करना, कुछ भी लिखा फिर भी डाउट है कहीं कुछ गलत तो नहीं हो गया, एक बार वापस कंफर्म कर लो। खुद भी करते हैं और दूसरों को भी कहते हैं कि इसे बार-बार रीचेक जरूर करिए। ऐसे लोगों के मन में विचार बहुत नेगेटिव आते हैं। ऐसे लोग सोने से पहले ना जाने अनगिनत कैसी चीजें सोचते हैं कि उन्हें सोने में बड़ी बेचैनी होती है। या तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा सोएंगे या वो बिल्कुल भी नहीं सो पाएंगे। चंद्रमा का आपके मन पर कंट्रोल होता है, चंद्रमा का आपके माइंड पर कंट्रोल होता है, चंद्रमा का आपके जीवन में हर एक उस भावना पे कंट्रोल होता है जो आप बहुत ज़्यादा इमोशनल होकर करते हैं। चंद्रमा आपके जीवन में बहाव का कारक है, बहने का, फ्लो का। चंद्रमा आपके जीवन के अंदर माता का कारक है। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपकी माँ हमेशा कष्ट में रहेगी, चाहे शारीरिक, चाहे मानसिक या फिर आर्थिक। आपकी माता की आर्थिक स्थितियां कभी अच्छी नहीं हो पाएंगी। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपके माँ से संबंध अच्छे नहीं हो पाएंगे। 99.9% कुंडलियों के अंदर चंद्रमा अगर छठे या आठवें घर में चला जाता है तो ऐसे जातक को अपनी माँ से बहुत बचपन में अलग होना पड़ता है। वो अपनी माँ के होते हुए भी किसी और के द्वारा पाला जाता है, जैसे कि हमारे श्री कृष्ण। लेकिन अगर आपकी कुंडली के अंदर चंद्रमा खराब है ना, तो आपकी माता का मन भी आपको लेकर कहीं ना कहीं विपरीत रहता है। अक्सर होता है कि किसी एक से माँ बहुत प्यार करती है, किसी से कम प्यार करती है। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, ग्रह कलेश बहुत होंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, लोग आपकी फीलिंग्स की कदर नहीं कर पाएंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, लोग आपको हमेशा तिरस्कृत करेंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, लोग आपको हमेशा छोटी-छोटी बातों पर डांटा करेंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, चेहरे पर चमक कभी नहीं आएगी। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, टैनिंग बहुत ज़्यादा हो जाएगी। चंद्रमा नहीं अच्छा होगा, आप पानी का दुरुपयोग बहुत करेंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, आप पानी बहुत कम इंटेक करेंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, आपको ठंडी चीज़ें बहुत पसंद आएंगी। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, आपको श्वास से रिलेटेड दिक्कत हमेशा पाई जाएगी। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, आप चलेंगे तो आपकी सांस बहुत जोर से फूलने लगेगी। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आप बैठकर कार्य करना ज़्यादा पसंद करेंगे।
चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपका विस्तार नहीं हो पाएगा। आप बहुत अच्छा काम करते हैं, आप बेस्ट वर्कर हैं अपनी फील्ड के, आपसे बेहतर काम किसी को करना नहीं आता, लेकिन अगर चंद्रमा अच्छा नहीं हुआ ना तो आपको फैलने का मौका नहीं मिलेगा। लोग आपको जानेंगे नहीं, पहचानेंगे नहीं, बल्कि आपके अंडर में सीखने वाले लोगों को लोग ज़्यादा पसंद कर लेंगे और आपकी वाह वाह ही नहीं होगी। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, आपके दोस्त अच्छे नहीं होंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, आपको धोखे बहुत मिलेंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा, आपका प्रेमी आपके साथ कभी भी अच्छा बर्ताव नहीं करेगा। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपको कमिटमेंट राइट टाइम पर कभी नहीं मिलेगा। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो लव रिलेशनशिप में हमेशा प्रॉब्लम्स रहेंगी रहेंगी। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपको आपके कार्मिक रिलेशंस बहुत ज़्यादा मिलेंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपको कभी भी आपकी लाइफ में आपका सच्चा पार्टनर नहीं मिलेगा। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपके मल्टीपल अफेयर्स या रिलेशंस रहेंगे, लेकिन आप उनके साथ खुश कभी नहीं रह पाएंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपका मन भटकता रहेगा। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपकी शिक्षा में कहीं ना कहीं बाधा आएगी। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आप लोगों को अपने मन की बात या अपनी कही बात कभी भी सही से समझा नहीं पाएंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो आपके खाने में चॉइसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं रहेगा तो लोग आपसे कटे कटे रहेंगे। चंद्रमा अच्छा नहीं रहेगा तो आप ग्रुप में कभी अच्छे से सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। ग्रुपिंग होती है ना, बहुत सारे फ्रेंड्स एक साथ होते हैं, मौज मस्ती करते हैं, आपको हमेशा उस चीज़ से कट करा जाएगा, दूर रखा जाएगा। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो कहीं ना कहीं आपके जीवन में उदासीनता हमेशा बनी रहेगी। चंद्रमा अच्छा नहीं होगा तो ये सारे काम आपके साथ होंगे, लेकिन अगर ऐसा होगा तो इसे हम कैसे ठीक करेंगे? और चंद्रमा ठीक नहीं है तो कुछ और विशेष लक्षण मैं आपको बताऊंगी, लेकिन इससे पहले ये बताऊंगी कि मैं ये सब बताने वाली हूँ कौन। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। चूंकि आपकी सारथी हूँ इसलिए जीवन का सार देने चली आती हूँ। जिनका चंद्रमा अच्छा नहीं होता, मैंने ऐसा कहा कि वो पानी की वेस्टेज बहुत ज़्यादा करते हैं, पानी की कदर नहीं कर पाते। ऐसे लोगों को पानी से इन्फेक्शन बहुत जल्दी हो जाता है। ऐसे लोगों को पानी बार बार पीड़ा ज़रूर देता है। अब आप एक बात समझिएगा, अगर किसी का चंद्रमा चौथे घर में है, अगर किसी का चंद्रमा बारहवें घर में है, तो ऐसे व्यक्ति को कभी भी पैक्ड बोतल का पानी नहीं पीना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को कभी भी अपने घर में रखी प्लास्टिक की बोतलों के अंदर पानी नहीं पीना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को हमेशा पानी ग्लास में लेकर पीना चाहिए, और वो भी जब आप बोतल से ग्लास में पानी डालें ना तो आपकी बोतल ऊंची होनी चाहिए, मतलब एक धारा सी बननी चाहिए, तभी आप ये पानी पीजिएगा।
पानी को घुट घुट पीजिए, लेकिन पानी को छोड़िए मत। आप ग्लास में जितना पानी ले रहे हैं उसे पूरी तरीके से ख़त्म कर दीजिए, नहीं तो यह आपके चंद्रमा को और ज़्यादा खराब करता है। घर के वास्तु के अनुसार आपके घर में सीलन नहीं होनी चाहिए, वरना आपकी कुंडली का चंद्रमा आपको परेशान ज़रूर करेगा। घर के अंदर पानी का बहाव नहीं होना चाहिए, नल नहीं टपकना चाहिए, पानी की वेस्टेज नहीं होनी चाहिए। पानी ऐसी जगह पर नहीं आपका स्टोरेज होना चाहिए जहां पर वो पड़ा पड़ा सड़ जाए, खराब हो जाए या उसके अंदर मक्खी मच्छर उत्पन्न होने लगे। पानी को कभी भी आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर नहीं रखना चाहिए। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा अष्टम में बैठा है, अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा दूसरे भाव में बैठा है, तो आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर कभी भी पानी का कोई भी पात्र नहीं रखना चाहिए। आजकल फैशन है ना, पानी के अंदर पत्तियां डालकर मुख्य द्वार पर रख देते हैं सजावट के लिए। आपको ये काम नहीं करना है। जिन लोगों का चंद्रमा बहुत कम डिग्री का होता है, ऐसे लोगों को अपने जीवन काल में कम से कम 16 बार बहते हुए झरने के नीचे स्नान करना चाहिए। साल के एक बार का नियम बना लीजिए ना, मैंने तो बना रखा है जी, बहते हुए झरने के नीचे स्नान करने का जरूर करा करिए, बहुत फायदा मिलेगा। जिन लोगों की कुंडली के अंदर चंद्रमा सप्तम में हो, लग्न में हो, ऐसे व्यक्तियों को साल में एक बार समुद्र के जल से स्नान जरूर करना चाहिए। समुद्र में जाकर स्नान कर लीजिए, बहाना दे दिया मैंने आपको बीच पे जाने का, जरूर जाइएगा और जरूर करिएगा ये काम। जिन लोगों की कुंडली के अंदर चंद्रमा भाग्य स्थान में बैठा हो, ऐसे लोगों को पवित्र नदियों में कम से कम साल में 3 बार जाकर स्नान जरूर करना चाहिए। पहली बार करिए ब्रह्मा जी के नाम पे, फिर करिए विष्णु जी के नाम से और फिर करिए महेश यानी कि शिव जी के नाम से। ऐसे लोगों को अपने घर के अंदर कभी भी लाल रंग के घोड़े नहीं रखने चाहिए। वास्तु के हिसाब से बहुत ज़्यादा कष्ट मिलता है आप लोगों को। ऐसे लोगों को अपने जीवन के अंदर लाल चीज़ों का दान बहुत कम करना चाहिए। ऐसे लोगों को ना इनका प्यार दुख बहुत देता है, तभी तो ऐसे लोग डिप्रेस्ड हो जाते हैं, रोते हैं। चंद्रमा खराब होगा तभी तो आपके रोने का कारण बनेगा। चंद्रमा खराब होगा तभी तो आपका मन कोई बार बार दुखाएगा। चंद्रमा खराब होगा तभी तो आपको बहुत ज़्यादा इमोशनल करेगा। चंद्रमा खराब होगा तभी तो आप छोटी छोटी बातों से अपना कंट्रोल खो देंगे। चंद्रमा खराब होगा तभी तो आपका प्यार आपकी कदर कभी नहीं करेगा। चंद्रमा खराब होगा तभी वो आपको छोड़कर किसी तीसरी के साथ चला जाएगा। चंद्रमा खराब होगा तभी लोग आपकी फीलिंग्स का नाजायज़ फ़ायदा उठाएंगे।
चंद्रमा खराब होगा तभी आप अपना सब कुछ समर्पित करने के बाद भी खाली हाथ रह जाओगे। चंद्रमा खराब होगा तभी लोग आपको एंड मोमेंट पर आकर डिच कर देंगे। चंद्रमा खराब होगा तभी आपका टाइम वेस्ट होगा। चंद्रमा खराब होगा तो एक और चीज़ आपके साथ होगी जो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ, और इस बात को आप ध्यान हमेशा रखिएगा। आप जिसके भी साथ फिजिकली रिलेशन में आ गए बिफोर मैरिज, लीगल होने से पहले उस शादी के, उस शादी पे ठप्पा लगने से पहले अगर आप उस व्यक्ति के साथ शारीरिक संबंध में आ गए और चंद्रमा आपकी कुंडली में खराब हुआ तो याद रखिएगा उस लड़के की माँ या उस लड़की की माँ आप दोनों के बीच में तनाव का और आप दोनों के रिश्ते को टूटने का कारण बनेंगी। और ये बात मैं आपको थाउजेंड परसेंट लिख कर दे सकती हूँ, ऐसा ज़रूर होता है अगर चंद्रमा खराब होता है। ऐसी कंडीशंस में इंसान को क्या करना चाहिए? आपको पारद शिवलिंग का पूजन ज़रूर करना चाहिए। आपको पारे की एक गोली अपने गले में शुद्ध अभिमंत्रित कराकर धारण ज़रूर करनी चाहिए। अब वो कौन से मंत्र से अभिमंत्रित होगी, कितने जाप होंगे, ये आपके चंद्रमा की डिग्री और नक्षत्र देखकर ही तय कर पाएंगे। उसके लिए आप दिए गए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आपका प्यार आपसे दूर ना चला जाए, डिस्टेंस ना बना ले, आपका प्यार आपको कभी छोड़कर ना जाए, इसके लिए आपको सफ़ेद चीज़ों का सोमवार के दिन दान ज़रूर करना चाहिए। ऐसी परिस्थितियां आपके साथ खड़ी ना हो कि आपका प्यार आपसे रूठ जाए या आपको कमिटमेंट ना दे, इसके लिए आपको हमेशा शिव जी के मंदिर में जाकर चंदन का लेप उन्हें ज़रूर करना चाहिए। आपको चंदन की माला से ओम नमः शिवाय का जाप करना चाहिए। पर्टिकुलर चंदन की माला ही चाहिए हमें जाप करने के लिए। चंदन की माला से आप जाप करिए। आपको एक चंद्रमणि की माला धारण कर लेनी चाहिए, इससे भी आपके चंद्रमा को बहुत अच्छा इफेक्ट मिलता है और आपके साथ नेगेटिविटी नहीं आती है। चंद्रमा अगर आपका ठीक नहीं है तो आपको चंद्रमा को ठीक करने के लिए पूर्णिमा के दिन चंद्रमा के नीचे बैठकर आपको ओम नमः शिवाय के कम से कम पांच माला जाप करने चाहिए। आपको नित्य नियम से शुक्रवार के दिन शिवजी के मंदिर में जाकर कमल के फूल चढ़ाने चाहिए।
आपको सफ़ेद रंग का चंदन या टीका हमेशा अपने माथे पर लगा के रखना चाहिए। चंद्रमा अगर अच्छा नहीं है तो आपको चांदी का प्रयोग करना चाहिए। चंद्रमा अगर अच्छा नहीं है तो आपको अपनी माँ को अपने हाथ से सफ़ेद रंग की किसी चीज़ को गिफ्ट करना चाहिए। छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं, अगर आप जीवन में करने लगेंगे तो आपको इसका प्रभाव ज़रूर दिखेगा और दिखेगा तो आप हमें ज़रूर बताएंगे कि इससे आपके जीवन में क्या-क्या बदलाव आया। मैं फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेके। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी, तब तक के लिए राधे कृष्णा।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में best astrologer के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।